Welcome to Prepcast. In this particular session, we are going to talk about the topic from medieval to modern India. Uh, और इसको पढ़ने के लिए हमारे लिए ये ज़रूरी है जानना कि Modern Indian History की शुरुआत कहाँ से हुई या Modern Indian History की शुरुआत हम कब से मानते हैं और क्या बेसिकली हमें पता होना चाहिए। यूरोपियंस के आने के बाद India में मॉडर्निटी आई और एक मॉडर्न एरा स्टार्ट होता है। लेकिन उस दौर को समझने के लिए इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर अस कि हम इस बात को भी समझें कि जब यूरोपियंस India में प्रवेश करते हैं तो उस समय India की क्या परिस्थिति होती है। तो बेसिकली हमें वो ट्रांजिशन भी समझनी पड़ेगी जो हम Medieval India से Modern India की तरफ करते हैं, राइट? इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ आती हैं। इन सब की सिग्निफिकेंस को समझकर ही हम Modern Indian History को समझ सकते हैं एंड ग्रेजुअली फिर हम अपना फ्रीडम स्ट्रगल समझेंगे। सो, आज के सेशन में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? यू कैन एक्सपेक्ट दैट हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यह है कि we understand the state of India at the time of advent of Europeans, क्योंकि हमारी जो आज़ादी की लड़ाई है वो British के खिलाफ है। Now British, they were Europeans. European powers कई सारी India में आई जिसमें British सबसे ज़्यादा पावरफुल बन के रह गई और उन्हीं के खिलाफ हमारा पूरा स्वतंत्रता आंदोलन टारगेटेड था। अब जब ये India में आए तब भारत की स्थिति कैसी थी ये हम समझ सकते हैं Later Mughals को समझकर, ठीक है। तो Later Mughals के बारे में पढ़कर we can basically understand that what were the conditions that made it so easy for British और other European powers to annex India, conquer it and colonize it, right? क्या हम इतने बड़े एम्पायर को प्रोटेक्ट नहीं कर पाए कुछ फॉरेन व्यापारियों से? ऐसा क्या रीज़न था? इस चीज़ को हम समझेंगे। इसी के साथ Later Mughals को समझने के साथ साथ हमें डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर भी समझना पड़ेगा, क्योंकि देखो Mughals औरंगज़ेब के समय तक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे। औरंगज़ेब की कुछ ब्लंडर्स हुए जो हम Medieval India में पढ़ते हैं, हम हमारे चैप्टर्स में भी हम कवर करते हैं। उन ब्लंडर्स की वजह से जो सक्सेसिव मुगल एम्परर्स थे उनको कुछ प्रॉब्लम्स, उनको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ा।
कॉन्सिक्वेंटली मुगल एम्पायर डिक्लाइन होना शुरू हो जाता है और जब ये डिक्लाइन होना शुरू होता है तो आसपास की जितनी भी यूरोपियन पावर्स थी उनको समझ आ जाता है कि अब हमारा रास्ता साफ हो रहा है और India को हम पॉलिटिकली भी कंट्रोल कर सकते हैं। कॉन्सिक्वेंटली यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन होती है मुगल एम्पायर की और कुछ अलग-अलग इंडिपेंडेंट किंगडम्स इमर्ज करते हैं और ऐसी सिचुएशन में ब्रिटिश के लिए, इनफैक्ट बाकी यूरोपियन पावर्स के लिए भी ये काफ़ी आसान हो जाता है कि वो India में पॉलिटिकल पावर्स को बड़े आराम से ग्रैब करें और इनफैक्ट आपस में भी यूरोपियंस का पावर स्ट्रगल होता है, आ, लेकिन इसमें से ब्रिटेन अपने आप में एक विनर बन के आता है। तो इन सारी कहानी को समझने से पहले Later Mughals को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। Now in Later Mughals this is very important for us कि हम ये समझें कि हमें क्या-क्या चीज़ें uh, निकाल कर अपने नोट्स में इंटीग्रेट करनी है या फिर हमें पता होना चाहिए फॉर नॉलेज पर्सपेक्टिव या any exam point of view. तो जब हम Later Mughals के बारे में पढ़ेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये आपको बिल्कुल क्लियर uh, कर दूँ कि ये हम बिल्कुल Modern India की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन जो ये ट्रांजिशन है Medieval से मॉडर्न तक का, क्योंकि लोग अक्सर इस पर्टिकुलर पोर्शन को, जो ट्रांजिशन वाला पीरियड है, इस पोर्शन को uh, छोड़ देते हैं। अगर मैं UPSC की बात करूँ uh, तो इसी पोर्शन से काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं, काफ़ी टिपिकल क्वेश्चंस uh, पूछे जाते हैं। सो यहाँ पर इट्स इम्पॉर्टेंट फॉर अस कि हम इस बात को समझें कि ये पर्टिकुलर फेज़ भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। इस पर्टिकुलर फेज़ से मैं आपको ये भी ज़रूर बताऊंगी कि शायद बहुत ज़्यादा सवाल नहीं आएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अगर देखोगे तो आज हम जो Later Mughals करने वाले हैं इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको हम छोड़ के जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि UPSC कॉन्ट्राडिक्टेबल सर्विस कहा जाता है और अभी तक नहीं पूछा तो आगे पूछ सकते हैं। दूसरा ये कारण है कि अगर आपने Modern India को समझना है तो Medieval India जहाँ पर ख़त्म हो रहा है वो चीज़ अगर आपको अच्छे से पता है, उस टॉपिक के ऊपर, उस कंटेंट के ऊपर अगर आपकी अच्छी ग्रिप है, तो basically you can understand Modern India as well.
तो जब हम Later Mughals करेंगे, first and foremost thing which is important for us to understand is the chronology. तो सबसे पहले हमें आ, हमारे को क्रोनोलॉजी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली Later Mughals में कौन पहले आए, कौन सी के सीक्वेंस में ये लोग आए, राइट। इसी के साथ इनके राज में कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स, उन डेवलपमेंट्स के पीछे इंपॉर्टेंट किरदार या पर्सनालिटीज़ वो भी थी। तो ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। और important kings and office holders, कोई इम्पोर्टेंट वज़ीर था, कोई मीर बख्शी था जिसने एक अहम भूमिका निभाई history के, इतिहास के रुख को पलटने में, उनके ऊपर हम खास चर्चा करने वाले हैं, राइट। तो सेशन को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। अच्छा, एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से अगर बात करें तो जैसा कि हम लोग अब Later Mughal से स्टार्ट करने वाले हैं, तो पढ़ने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, पढ़ना तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन पढ़ने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम अपने कंटेंट को कंसोलिडेट करें। क्योंकि क्या है, ये जो Later Mughals हैं ये अपने को कंसोलिडेट ही नहीं कर पाए। बाप दादाओं ने इतना सारा टेरिटरी गेन किया, चाहिए इनको ये था कि उस टेरिटरी को कंसोलिडेट करें या संभाल के रखते, बट वही बात है, जब इन इंटीग्रेट करोगे ही नहीं, कंसोलिडेट करोगे ही नहीं अपने एम्पायर के अंदर चीज़ों को, तो वो छूटेगी। उसी तरह ये सब्जेक्ट मैटर या for that matter any subject, any syllabus which you read, which you understand, इसको कंसोलिडेट करना बहुत ज़रूरी है। आ, छोटा सा ज्ञान होगा, आ, लेकिन UPSC का जो सिलेबस है, माना जाता है कि एक ओशन जैसा सिलेबस है, समंदर जैसा सिलेबस है। So the topic, the content, the syllabus is not difficult, only the integration part, the consolidation part is difficult. और उसके लिए रिविजन uh, करना बहुत ज़रूरी है। तो रिवीजन के लिए भी uh, आप इस सेशन को यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली ये सेशन जो है समझने के साथ साथ रिवाइज करने के लिए भी है, या for the general people who want to understand the modern Indian history. Having said that, start करते हैं। मुगल एम्पायर, 1707 का साल, एक विशाल सल्तनत तैयार खड़ी है। औरंगज़ेब बादशाह है, लेकिन अचानक क्या होता है, औरंगज़ेब का देहांत हो जाता है, डेथ हो जाती है, और भारत के इतिहास का वो चैप्टर स्टार्ट होता है जो कि हमें Modern India की तरफ लेके जाएगा। भारत इतिहास का वो चैप्टर स्टार्ट होता है जो कि हमें यूरोपियंस का गुलाम बनाएगा और उनके खिलाफ हमारा फ्रीडम स्ट्रगल स्टार्ट होगा।
वैसे भी ये बात क्लियरली जग जाहिर है कि Aurangzeb no doubt he was a very notorious and an unpopular Mughal leader. लेकिन एक बात ज़रूर है कि मुगल एम्पायर की सबसे ज़्यादा टेरिटरी उन्हीं के शासन में थी। और ये सभी बातों को ध्यान से सुनने की ज़रूरत है। इस पे एग्ज़ाम्स में सवाल भी बनते हैं और आने वाले लेक्चर्स में, आने वाले सेशंस में आ, कुछ क्वेश्चंस भी हम लेंगे। तो जो भी चीज़ें हम यहाँ पढ़ रहे हैं, जो भी चीज़ें हम यहाँ समझ रहे हैं, उसको समझना और उसको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट औरंगज़ेब के बारे में कि भले ही अनपॉपुलर थे बट एक विशाल साम्राज्य वो बना पाए। हालाँकि वो कंसोलिडेट नहीं कर पाए और जो उनकी पॉलिसीज़ थी उन पॉलिसीज़ के चलते वो साम्राज्य बहुत ज़्यादा देर के लिए आगे कंटिन्यू नहीं हो पाया, नहीं कर पाए वो कंटिन्यू। उनके सक्सेसर्स को औरंगज़ेब की ही पॉलिसीज़ की वजह से काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। इसी के साथ साथ एक और फैक्ट जो आप सभी को पता होना चाहिए वो ये कि औरंगज़ेब, अगर मैं आपसे ये पूछूँ कि क्या औरंगज़ेब मुगल एम्परर में क्या वो शासक थे जिन्होंने सबसे लंबे समय के लिए शासन चलाया था? जवाब है नहीं। सबसे लंबा जो शासन चला वो अकबर का चला। ये लगभग 49 इयर्स का शासन था, जबकि औरंगज़ेब का शासन कुछ अड़तालीस साल और सात महीने का था। तो अकबर आप सबको पता है कि काफ़ी यंग एज में, लगभग 12 साल की एज में उनको शहंशाह घोषित किया गया। तो ज़ाहिर सी बात है कि उनका शासन भी काफ़ी लंबे समय के लिए चला होगा, राइट? सो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो हम सभी को पता होना चाहिए। अब Later Mughals की बात हो रही है, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि मुगल एम्परर्स को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं। There is a broad classification of Mughals, जिसके बेसिस पे दो कैटेगरीज में हम मुगल एम्परर्स को डिवाइड करते हैं। पहले हैं ग्रेटर Mughals. ये ग्रेटर Mughals वो लोग हैं जिन्होंने मुगल डायनेस्टी को भारत में स्थापित किया, स्टैब्लिश किया, जिसको इसकी, जिनको इसकी चरम सीमा पे पहुंचाया। तो यहाँ पे बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगज़ेब, ये दरअसल ग्रेटर Mughals हैं जिनके बारे में हम Medieval India में, Medieval हिस्ट्री में काफ़ी सारा फोकस इन पे होता है और हम इन्हें Medieval हिस्ट्री में पढ़ते हैं। तो देखो, इनको कहते हैं ग्रेटर Mughals. औरंगज़ेब के बाद जो Mughals आए वो कुछ खास कंट्रीब्यूशन नहीं कर पाए मुगल सल्तनत को संभालने में।
और ख़ास कंट्रीब्यूशन तो क्या करनी, उनकी वजह से मुग़ल डायनेस्टी एक डाउनफॉल देखती है, राइट। सो कॉन्सिक्वेंटली उनको Later Mughals या लेसर Mughals भी कहा जाता है। अब उन्होंने जब खास कंट्रीब्यूशन की ही नहीं, इसीलिए, अ, एग्जाम्स में खास सवाल उनके ऊपर पूछा नहीं जाता। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आगे भी वो सवाल या वो टॉपिक्स नहीं आएंगे। अ, जो अनपॉपुलर मुगल से जो पॉपुलर चीज़ें जुड़ी हुई हैं वो अब हम देखेंगे। तो ब्रॉड क्लासिफिकेशन को समझना ज़रूरी है ताकि हम सभी को बेसिक्स पता हो कि ग्रेटर मुगल, Mughals या लेसर Mughals कौन हैं। ये जो कैटेगरी है, ये जो कैटेगराइजेशन की गई है Mughals को समझने के लिए, वो बेसिकली है क्या। तो देखो, जब Later Mughals स्टार्ट होते हैं, जब Later Mughals का शासन जब स्टार्ट होता है, तो एक तरीके से it's a beginning of end. So beginning of what end? End of Mughal dynasty. तो मुगलों के अंत का शुरुआत यहाँ से हो रही है। तो अगर आप एनसीईआरटी में देखेंगे, अ, एक मैप है जहाँ पे ग्रोथ ऑफ मुगल एम्पायर, अ, 1526 से 1707, 1526 से लेके 1707 के बीच में, अ, का एक, अ, मुगल एम्पायर के ग्रोथ का मैप दिया हुआ है। उस मैप को अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर इस टॉपिक की शुरुआत होती है कि हमारा India में मुगल सल्तनत अपनी चरम सीमा पर थी, यानी कि अपने जेनिथ पर थी। किसके शासन में? औरंगजेब के शासन में, जो 1707 तक चला था, 1707 एडी तक, राइट। इस समय तक औरंगजेब का शासन चल रहा था। तो अगर हम मैप के थ्रू समझें तो उसमें हम देखेंगे कि पंजाब, दिल्ली, आगरा, सूरत, बनारस, अयोध्या, पटना, बंगो-, बंगाल, ये वाला जो एरिया था, आ, ये अकबर के द्वारा जोड़ा गया था। और वहीं जो डेक्कन वाला एरिया था पूरा, उसको औरंगजेब ने जोड़ा था। और औरंगजेब क्योंकि खुद भी, अ, जब शाहजहां का शासन चल रहा था तो डेक्कन के वो गवर्नर थे, तो उन्होंने अपने, अ, जब सुल्तान बन गए, जब शहंशाह बन गए, तब भी उन्होंने डेक्कन के खिलाफ, अ, काफ़ी ज़्यादा कैंपेन्स चलाए और उनका पूरा मंसूबा था कि पूरे के पूरे दक्षिण भारत को, अ, मुगल साम्राज्य में शामिल करें, इंटीग्रेट करें, जो कि उनकी सबसे बड़ी भूल भी साबित हुई।
जैसे कि एक एग्जाम्पल देखें, हम Medieval India में पढ़ते हैं कि मराठास के साथ मराठास और Mughals के बीच में बीजापुर और गोलकोंडा में लड़ाई हुई थी।
बीजापुर
तो औरंगज़ेब बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव पॉलिसी फॉलो कर रहे थे डेक्कन में और उन्होंने बीजापुर और गोलकोंडा के सल्तनत में आ, को सल्तनत को अक्वायर कर लिया था। तो कॉन्सिक्वेंटली हुआ क्या, फ़र्ज़ कीजिए एक एग्जाम्पल है कि यहाँ पे मराठास मौजूद हैं डेक्कन एरिया में और वो पर्टिकुलर एरिया जहाँ पे बीजापुर और गोलकोंडा है, तो मराठास का जो बॉर्डर है वो डायरेक्टली Mughals के साथ टच नहीं हो रहा था, लेकिन औरंगज़ेब ने जब इनको अक्वायर किया तो मुगल बॉर्डर डायरेक्टली मराठास के साथ टच हो रहा था। कॉन्सिक्वेंटली बॉर्डर का सेम होने से डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन हो गई और मराठास और Mughals के बीच में जो पावर स्ट्रगल चलता रहा उसकी वजह से Mughals का काफ़ी सारा रिसोर्सेज ड्रेन हुआ। ठीक है, तो यहाँ पर आपके इंफॉर्मेशन के लिए एक फैक्ट है कि इन सभी पॉलिसीज़ के चलते ही काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स Later Mughals या ले, लेसर Mughals को झेलनी पड़ती हैं। अब जैसा कि हमने देखा था कि क्रोनोलॉजी लेसर Mughals में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले करेगी, so we should know the sequence जिसमें कि ये लेसर Mughals औरंगज़ेब के बाद जो मुग़ल शासन जिन राजाओं ने आके चलाया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम उन उस पूरी क्रोनोलॉजी को समझें।
वो हमें
अगर क्रोनोलॉजी को हम देखें तो पहले सबसे पहले औरंगज़ेब के बाद आते हैं बहादुर शाह या जिनको शाह आलम कहा गया, फिर आए जहांदार शाह जिनके बाद आते हैं फ़र्रुख सियार, इसके बाद रफ़ी उद दराजात, फिर रफ़ी उस दौला, फिर मोहम्मद शाह रंगीला, फिर अहमद शाह, इसके बाद आलमगीर, इसके बाद शाह आलम या अली गौहर जिनको कहा गया, फिर अकबर आए और फिर बहादुर शाह या ज़फ़र आए। अब एक एक करके इन Later Mughals या लेसर Mughals को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए 1707 जो साल था वो भारत के इतिहास में एक लैंडमार्क वाटरशेड इवेंट था, क्योंकि सबसे बड़ा और सबसे पावरफुल मुगल एम्परर उसकी मृत्यु हो जाती है इसी साल में। औरंगज़ेब भले ही अनपॉपुलर हो, लेकिन last powerful, last most powerful emperor Aurangzeb को ही माना जाता है। अब औरंगज़ेब की कई सारी औलादें थी, लेकिन हमारे काम की तीन मेन इनकी औलादें हैं जिनमें आपस में एक भिड़ंत होती है, जिसको कि आप वॉर ऑफ सक्सेशन भी कह सकते हैं।
आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि हम Medieval India को जब हम कोर्सेस में भी करते हैं या हम जब अपने कंटेंट के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग करते हैं तो Mughals में प्राइमोजेनिचर को फॉलो नहीं किया गया। ये प्राइमोजेनिचर होता क्या है? प्राइमोजेनिचर बेसिकली उस प्रथा को कहते हैं, उस कन्वेंशन को कहते हैं जहाँ पर एक राजा का बहुत की बहुत सारी औलादें हैं और सबसे बड़ी औलाद ही उनकी अगला उत्तराधिकारी बनता है। Mughals में इस पॉलिसी को फॉलो नहीं किया जाता था। Mughals में था कि वॉर ऑफ स्ट्रगल होगा, जो जीता वो सिकंदर, और ये एक कारण बना जिसने Mughals को इंटरनली वीक किया। हर बार इनके वॉर ऑफ सक्सेशन देखने मिलती थी, लेकिन जनरली पुरातन काल से लेकर अगर हम अभी तक देखें तो जनरली कभी सा, आ, कई सारे मोनार्क्स के अंदर प्राइमोजेनिचर के अंदर फॉलो किया जाता था। क्योंकि Mughals ये फॉलो नहीं करते थे तो औरंगजेब के बाद उनके तीन बेटों में लड़ाई होती है, वॉर ऑफ सक्सेशन की लड़ाई होती है। ये तीन बेटे कौन हैं? बहादुर शाह वन, मोहम्मद आजम शाह और मोहम्मद काम बख्श। अब यहाँ पर इन सभी में से जो विजेत विजेता घोषित होता है वो होता है बहादुर शाह वन। अब बहादुर शाह वन को आप ये समझ लो कि ये बड़ा कॉम्पिटिटिव किस्म का आदमी था और इसको था कि मैं ही हमेशा फर्स्ट आऊं। तो इनके दो नाम थे, बहादुर शाह फर्स्ट, एक बहादुर शाह जफर अलग हैं, बहादुर शाह वन। इसी के साथ शाह आलम भी थे बैटल ऑफ बक्सर में, आगे हम देखेंगे तो वो शाह आलम टू हैं। इसलिए टू इसलिए है क्योंकि बहादुर शाह वन को शाह आलम वन कहा जाता है। तो शाह आलम वन और बहादुर शाह वन एक ही व्यक्ति का नाम है, इन्हें हम इनमें हमें कंफ्यूज नहीं होना है, हम इन्हें सेम व्यक्ति की तरह जान सकते हैं, राइट। अब बहादुर शाह वन जीत तो गए, लेकिन भारत का दुर्भाग्य कह लीजिए या मुगल डायनेस्टी का दुर्भाग्य कह लीजिए कि जहां पर एक ऐसे समय पर औरंगजेब की पॉलिसी ने बेड़ा गर्क करके रख दिया भारत के इतिहास का, वहां पर एक पैंसठ साल की को हमने सुल्तान बना दिया, एम्परर बना दिया। तो यहाँ पर जब ये राजा बने, जिस उम्र में आज के समय में जजेस को भी रिटायर कर दिया जाता है, ये उस समय राजा बने, एम्परर बने। तो Bahadur Shah one, Shah Alam one, he ascended the throne at the age of 65 years. He emerged victorious in the power struggle that went on among the three sons of Aurangzeb. अब हमें ये समझना है कि बहादुर शाह वन ने शासन को ग्रैब करने के बाद किया क्या।
और ये चीज़ हम समझ सकते हैं बाय अंडरस्टैंडिंग कि औरंगज़ेब क्या करता था। आप सब जानते हैं कि Aurangzeb was an ambitious ruler और उनकी कोशिश थी कि पूरे भारत में मुगल परचम ही लहराया जाए, इसलिए उनकी थोड़ी सी इंटॉलरेंट पॉलिसीज़ भी थी, एंटी हिंदू पॉलिसीज़ थी, हिंदू राजाओं के खिलाफ वो लड़ाई छेड़ते थे। अलोंग विद that मंदिरों को भी तोड़वाने का uh, काम किया, जजिया को रीइंट्रोड्यूस किया एंड uh, दक्षिण में भी उन्होंने अपना काफ़ी सारा कैंपेन चलाया। अब कुछ हद तक उन्हीं पॉलिसीज़ को कैरी फॉरवर्ड करते हुए जब Bahadur Shah one initially emperor बने तो उन्होंने एक फैसला किया कि वो आम्बेर और जोधपुर सल्तनत, जोधपुर किंगडम्स के ऊपर, जो राजपूत किंगडम्स हैं ये दोनों, इनके ऊपर हम अटैक करेंगे, इनको हम अक्वायर करने की कोशिश करेंगे। तो आम्बेर में उस समय राजा जय सिंह का राज था और जो जोधपुर में जो है उस समय राजा अजीत सिंह का राज था, राइट। अब ऐसा तो है नहीं कि राजपूत हैं तो आन बान शान का सवाल बनता था उस समय। तो यहाँ पर बहादुर शाह वन को एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलती है, रेजिस्टेंस मिलती है ऊपर से औरंगज़ेब के समय पर जो शाही कोष बहुत ज़्यादा ड्रेन हो जाता है ड्यू टू सेवरल वॉर, उसके चलते एक समझौता करना पड़ता है बहादुर शाह वन को विद आम्बेर एंड जोधपुर, ठीक है। तो जो टेरिटरीज ये अक्वायर कर भी लेते हैं उनको भी रिटर्न कर दिया जाता है। इसी के साथ साथ बहादुर शाह वन को ये रियलाइज़ होता है कि आम्बेर और जोधपुर के साथ हमें बना के रखनी चाहिए, तभी मुगल शासन भी शांति से आगे बढ़ पाएगा, राइट। तो ये हाई मनसब, हाई मनसब क्या होता है? हाई रैंक। एडमिनिस्ट्रेशन में राजा जय सिंह और राजा अजीत सिंह को एक हाई रैंक भी देते हैं, लेकिन यहाँ पर राजा जय सिंह और राजा अजीत सिंह की सिर्फ सिर्फ इतनी डिमांड नहीं है। इनका ये भी कहना है कि गुजरात और मालवा का जो रीजन है, ये जो सूबे हैं, ये इनके हवाले कर दिए जाएं, ठीक है। तो गुजरात और मालवे का ये एक तरीके का कंट्रोल चाहते थे। यहाँ से निकलने वाला जो रेवेन्यू है, यहाँ से निकलने वाला जो प्रोड्यूस है, एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, उस रेवेन्यू का कंट्रोल इन्हें चाहिए था। लेकिन बहादुर शाह वन ने ये नहीं दिया, उनकी लिमिट सिर्फ यहाँ तक थी। आ, तो राजपूत किंग्स के साथ कोशिश इन्होंने की कि कंसिलिएटरी मेजर्स मैं बना सकूं, आ, क्योंकि औरंगज़ेब के समय पर जिस तरह से पॉलिसीज़ फॉलो की गई, Rajput kings can and various other kingdoms वो Mughals के दुश्मन बन चुके थे। और जब एक सेंट्रल पावर के बहुत ज़्यादा दुश्मन बन जाए तो वो वल्नरेबल होती है।
अब लेसर Mughals के ऊपर यही बोझ था कि वो इन दुश्मनों को कंसिलिएट यानी कि उनको अपनी तरफ करने की कोशिश करें। तो यहाँ पे कोशिश तो की गई, लेकिन आप कह सकते हैं कि एक हाफ हार्टेड अटेम्प्ट था। टू सम एक्सटेंट चीज़ें मान ली गई, लेकिन पूरी तरीके से एक्सेप्टेंस नहीं दी गई। इसके बाद आगे बढ़ने से पहले मनसब के बारे में बात कर लेते हैं। आप में से सब कई लोगों के मन में ये चल रहा होगा कि मनसब क्या होता है। तो मनसब मनसबदारी सिस्टम से निकलता है। Medieval India में हम पढ़ते हैं कि मनसबदारी एडमिनिस्ट्रेशन को ऑर्गेनाइज करने का एक तरीका था। एडमिनिस्ट्रेशन है, उसको अगर आप अच्छे से ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं तो उसको ऑर्गेनाइज करने का एक तरीका है मनसबदारी। इसको इंट्रोड्यूस किया था अकबर ने। Mansabdari system was introduced by Akbar. He introduced this system to organize administration और इसमें नोबल्स में और आर्मी को इन्होंने ऑर्गेनाइज करना था। मनसबदार का बेसिकली मतलब होता है होल्डर ऑफ अ रैंक। जैसे आपको पता है कि आईएएस में क्या होता है कि पे कमीशन के हिसाब से होता है, पे बैंड लेवल टेन, लेवल इलेवन, फिर आप सीनियर लेवल पे पहुंचते हो तो लेवल थर्टीन, फिर प्रमोटी ऑफिसर्स होते हैं तो थर्टीन ए भी होता है, फिर लेवल फोर्टीन भी आता है। तो इस तरीके से हायरार्की चलती है। सिमिलरली मनसब भी होल्डर ऑफ अ रैंक होता है। एक मनसब का रैंक उसकी सैलरी वगैरह डिसाइड करता है। Let me try to further explain you. अब मनसबदार में दो रैंक्स आते थे, जात का और सवार का। इस सिस्टम के अंदर ये दो रैंक्स होते थे। जात का मतलब है कि एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की में आपका क्या स्टेटस है। जैसे कि अगर बहुत बड़ा नंबर है, जैसे कि five lakh, let's say five lakh, तो आपके ज़ात का नंबर अगर फाइव लाख है तो इनका मतलब कि आप एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत हायर पोजीशन पे मौजूद हैं, ठीक है। तो हायरार्की का मतलब एडमिनिस्ट्रेशन में आप किस लेवल पर आप बेसिकली एग्जिस्ट कर रहे हैं उसके बारे में यहाँ से पता लगता है। इसी के साथ सवार रैंक जो दूसरा कैटेगरी है, सवार का मतलब होता है, जैसे कि घुड़सवार से समझ लीजिए, सवार का मतलब होता है कि एक मनसब के नीचे उसके कितने ट्रूप्स होंगे। तो जैसे होता है ना कि एक टेरिटरी दे रखी है, उस टेरिटरी को मैनेज करने के लिए ट्रूप्स भी दे रखे हैं, ठीक है। तो जितने ट्रूप्स आपके नीचे हैं उतना ही रुतबा आपका बनता है उस मनसब का। तो ज़ात स्टेटस जो है मनसबदारी सिस्टम में, जो ज़ात का रैंक है, ये बेसिकली बताता है कि कितनी सैलरी उस व्यक्ति को मिलेगी और एडमिनिस्ट्रेशन में उसकी एग्जिस्टेंस, उसकी जो पोजीशन है वो कहाँ होगी।
दूसरी रैंक जो सवार का है ये बताता है कि उस व्यक्ति के अंदर कितने ट्रूप्स का उसके पास कमांड रहेगा, राइट। तो ये दो सिस्टम है जो मनसबदारी सिस्टम में हमें देखने को मिलते हैं। अब अकबर ने जब इसको इंट्रोड्यूस किया था तो ये हेरिडिटरी सिस्टम नहीं था जैसे कि हम Medieval हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, लेकिन बाद में इसको हेरिडिटरी सिस्टम बना दिया गया। इसी के साथ साथ ये जो लोवेस्ट रैंक जो इसमें होती थी वो लगभग दस का होता था, जिसका मतलब होता है कि आ, कुछ ऐसे भी मनसब होते थे जिनके हाथ में, जिनके अंदर में सिर्फ टेन ट्रूप्स होते थे, तो वो बेसिकली पर्सनल बॉडीगार्ड्स का ही काम करते थे। पाँच हज़ार के आसपास भी मनसब का रैंक होता था, सवार रैंक पाँच हज़ार होती थी, यानी कि उनके पास पाँच हज़ार ट्रूप्स की सेना होती थी। और जो शाही खानदान को बिलोंग करने वाले शहजादे थे उनका काफ़ी ज़्यादा हायर रैंक होता था, एक एक लाख या पाँच पाँच लाख का रैंक उनका उनको दिया जाता था। यहाँ से बेसिकली उनकी आ, क्या रॉयल ट्रेजरी से उनको सैलरी मिलनी चाहिए उसके बारे में पता लगता था। ठीक है, अब हर कोई तो शासक नहीं बनता, एम्परर नहीं बनता, तो वो जो नोबल की तरह काम कर रहा है उसके बिहाफ पे, उस कॉन्टेक्स्ट में वो कितनी सैलरी ड्रॉ करेंगे, ये वहाँ से हमें उसके बारे में पता चलता है। तो उन काफ़ी ज़्यादा उनके रैंक्स भी होते थे, राइट। तो जितनी भी इस तरीके की अपॉइंटमेंट्स या प्रमोशंस होती थी मनसब्स की, अकबर के समय पे जब उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था तब वो प्योरली एम्परर खुद ही करते थे। बाद में जाकर बेसिकली एम्परर ही करते थे बाद में भी, जैसे कि हम यहाँ पे बहादुर शाह वन के समय पे हम देखेंगे, इन्होंने भी खुद ही जय सिंह और अजीत सिंह को भी हाई मनसब देने का फैसला किया था। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा नॉलेज है, एक्स्ट्रा फैक्ट है कि जहांगीर के समय पे मनसबदारी का जो सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ था उसमें थोड़ा सा एक मॉडिफिकेशन किया गया था जिसको कहा गया था दो अस्पा शी अस्पा। अब देखो एक एग्जाम्पल से समझो, लेट नाइनटीन सेवेंटीज और अर्ली नाइनटीन एटीज़ पंजाब एक स्टेट India में आप सबको पता है, इसका बड़ा डार्क टाइम चल रहा था। टेररिज्म और इंसर्जेंसी की प्रॉब्लम से हम जूझ रहे थे, विच कैन से कि केंद्रीय सरकार के खिलाफ एक तरह से विद्रोह चल रहा था। लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम थी। जब लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम के साथ डील करना है तो एक ज़रूरत महसूस हुई कि आपको पता है कि पुलिस में किस तरीके के रैंक्स होते हैं, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, एसएचओ, उसके ऊपर डीएसपी, एसपी, एसएसपी आते हैं, फिर डीआईजी आते हैं, and so on and so forth. अब यहाँ पर एसआई के अंदर एक लिमिटेड नंबर ऑफ, अ, पर्सोनल्स होते हैं जिनका इस्तेमाल करके वो अपने एक एरिया में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर सकता है। Same goes for inspector, same goes for SHO. जब इंसर्जेंसी की दिक्कत थी तो एसआई के पास ज़रूरत पड़ गई कि एसआई का दायरा बढ़ा दो, ठीक है, कि जो ऑफिसर्स थी इनकी कमी थी, तो लोअर लेवल पे सिपाहियों की भर्तियाँ काफ़ी ज़्यादा कर दी गई ताकि लॉ एंड ऑर्डर, अ, क्योंकि वो ग्राउंड लेवल पे हमें लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कांस्टेबल्स चाहिए थे, तो एसआई का, अ, दायरा जो है, टेरिटरी जो है वो बढ़ा दी गई। टेरिटरी बढ़ाने के साथ-साथ जो उनके अंडर में पर्सोनल्स आ रहे हैं वो भी बढ़ा दिए गए, लेकिन जितने पर्सोनल इंस्पेक्टर के नीचे आते हैं लगभग उतने ही पर्सोनल्स या कांस्टेबल्स सब इंस्पेक्टर के अंदर आ रहे हैं, लेकिन इसका रैंक सब इंस्पेक्टर ही रखा है, यानी कि जिम्मेदारी तो डबल हो गई है लेकिन रैंक उतनी ही है। सिमिलरली इंस्पेक्टर के साथ भी सेम चीज़ हुई, एसएचओ के साथ भी सेम हुआ, डीएसपी के साथ सेम हुआ, राइट। तो बेसिकली क्या किया कि दायरा बढ़ा दिया गया, टेरिटरी बढ़ा दी गई, ट्रूप्स जो उनके अंडर है वो बढ़ा दिया गया, लेकिन उनका रैंक उतना ही रखा, जिससे कि रिस्पॉन्सिबिलिटी या जिम्मेदारी बढ़ गई और इंसर्जेंसी है उससे जूझने का एक तरीके से कोशिश की गई, ठीक है। तो कुछ इसी प्रकार का सिस्टम जहांगीर के समय पर भी यूज किया गया। जहांगीर के समय पर देखा गया कि जहाँ पर नंबर ऑफ ट्रूप्स को डबल कर दिया गया, किसी भी मनसबदार के नीचे जो नंबर ऑफ ट्रूप्स है उसको डबल कर दिया गया, लेकिन उसके सवार रैंक को चेंज नहीं किया गया। नंबर ऑफ ट्रूप्स डबल कर दिए, लेकिन जो सवार रैंक है वो अभी भी वही है जो पहले होता था, ठीक है। अ, तो यहाँ पे क्या था कि सिर्फ कंटिजेंसी और रिबेलियन के साथ डील करने के लिए सिचुएशन को इंट्रोड्यूस किया गया, इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया। तो इट्स, अ, दो अशपा शी अस्पा, ये एक हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट हमने समझ लिया। आप देख सकते हो कि हम जो ट्रांजिशन देख रहे हैं फ्रॉम Medieval टू मॉडर्न, उसमें थोड़ी सी साइडलाइंस की पॉइंट्स भी हम देख रहे हैं, जैसे जिससे कि हमारी नॉलेज, अ, थोड़ी सी और ज़्यादा इजाफा होती रहे। ये जानना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। थोड़ा सा beyond, uh, the book, beyond, uh, the topic जाना चाहिए चीज़ों को समझने के लिए। अब इसके बाद, अ, शाह आलम वन या बहादुर शाह वन पे हम वापस आते हैं। तो हमने ये देखा कि शाह आलम वन ने, अ, इंपॉर्टेंट मनसब रैंक्स दे दिए और राजपूत के साथ साथ थोड़ा सा कंसिलिएटरी मेजर इन्होंने दिखाया। मराठास के साथ इन्होंने खेली चलाकी। मराठास के साथ इन्होंने कंसिलिएशन दिखाने की कोशिश तो की, even this was half hearted. Marathas चाहते थे कि ये अपने टेरिटरी के आसपास सरदेशमुखी और चौथ टैक्स को कलेक्ट कर सकें। अगेन ये दो टर्म्स आ गए, Medieval हिस्ट्री के ही आ गए, ठीक है, सरदेशमुखी और चौथ, ये हमें समझना ज़रूरी है। देखो सरदेशमुखी चौथ टैक्स जो है ये निकला है वर्ड सरदेशमुख से। सरदेशमुख बेसिकली होता है कि एक मुगल, नॉट मुगल, एक मराठा अंपायर के सरदार जो हैं, जो कि छत्रपति होते हैं, उनको सरदेशमुख कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर Shivaji, he was the Sardeshmukh and जो टैक्स इनके एम्पायर की टेरिटरी से कलेक्ट करके सीधा राजा तक जा रहा है, शाही कोष में जा रहा है, उसको सरदेशमुखी कहा जाता है। इन जनरल जितनी उपज हुई है एक पर्टिकुलर लैंड से, उसका टेन परसेंट रेवेन्यू ये सरदेशमुखी होता था। तो यहाँ पे मराठास का जो होम लैंड है, मराठास की जो प्रॉपर टेरिटरी है, उसके अंदर जितना टैक्स आ रहा है वो सरदेशमुखी है। इसी के साथ साथ एक चौथ नाम का टैक्स होता था। चौथ होता था one fourth of the total revenue, तभी इसका नाम चौथ कहा गया। अब चौथ टैक्स मराठा लैंड की इंटरनल टेरिटरी से नहीं लिया जाता था। मराठास का मान लो एक एरिया है, आ, लेकिन इनके पास एक छोटा सा रियासत और है, एक छोटी सा जम, छोटा सा ज़मींदार कोई मौजूद होता था जिस जो जिसने अपनी सेना बना के रखी है। आ, किसी एरिया में एक फ्यूडल लॉर्ड हैं और भी एरियाज में फ्यूडल लॉर्ड हैं। अब ये फ्यूडल लॉर्ड्स अपने आप में इतने पावरफुल नहीं है कि वो किसी इन्वेडर का सामना कर सकें। कॉन्सिक्वेंटली या तो अगर इन्वेजन होती, या तो ये लड़ लें और जो फिर नतीजा निकले उसको एक्सेप्ट कर लें, ठीक है, या फिर ये मराठास की टेरिटरी में ही इंटीग्रेट हो जाएं और या फिर ये अपनी इतनी हैसियत रखें कि ये फाइट बैक कर सकें। तो देखिए, लड़कर बाद में पता लगे कि हम हार गए, वो एक अ, अलग फीजिबल ऑप्शन नहीं है। खुद लड़ने की क्षमता वो भी नहीं है, तो क्या करें, इंटीग्रेट भी नहीं होना चाहते। तो इन्होंने यहाँ पर एक सिस्टम निकाला कि जो हमारा रेवेन्यू है उसका एक चौथाई हम मराठास को देंगे। इसके बदले मराठास क्या करेंगे, मराठास हमें किसी तीसरी पावर की इन्वेजन से प्रोटेक्ट करेंगे। तो बेसिकली एक तरीके का ये प्रोटेक्शन मनी होता था, इस सेंस, इस सेंस में एक प्रोटेक्शन टैक्स की तरह हम इसको समझ सकते हैं। तो ये था चौथ और सरदेशमुखी।
तो बहादुर शाह वन ने कहा कि मराठास सरदेशमुखी कलेक्ट कर सकते हैं, वो उनकी अपनी टेरिटरी से वो टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, लेकिन उनकी टेरिटरी के आसपास के एरिया से वो चौथ नहीं कलेक्ट कर सकते। वो डायरेक्टली मराठास की टेरिटरी को बिलोंग नहीं करते रीजन्स, तो चौथ कलेक्शन उनको अलाउड नहीं होगा। वहाँ पर Mughals अपना रेवेन्यू सिस्टम चलाएँगे, राइट। तो ये एक बोन ऑफ कंटेंशन बना था between Marathas and Mughals during Bahadur Shah one regime. इसके बाद बहादुर शाह वन ने एक बड़ी ही चालाकी की। व्हाट ही डिड इज, ये मराठास को इंटरनली वीक करना चाहते थे और इस वीकनेस को बढ़ाने के लिए इन्होंने एक पुराना जख्म मराठास का खोल के रख दिया बाय रिलीजिंग शाहू जी। अब शाहू जी कौन थे? शाहू जी और ताराबाई, इनकी आपस में लड़ाई से Mughals को क्या फ़ायदा था, इसको समझने के लिए आ, हमें थोड़ा सा बैकड्रॉप में जाना होगा। देखिए, छत्रपति महाराज शिवाजी का देहांत 1680 में हुआ। छत्रपति महाराज के दो पुत्र थे, संभाजी और राजा राम वन। ये सौतेले भाई थे क्योंकि संभाजी की माँ महारानी साईबाई भोसले थी और राजा राम वन की माँ सोयाराबाई भोसले थी, जो कि छत्रपति महाराज की दूसरी वाइफ थी। तो ये इनकी मदर्स थी और ये आपस में सौतेले भाई थे। छत्रपति शिवाजी के देहांत के बाद संभाजी बने राजा, ही बिकेम द किंग। राजा बनने के बाद कहा जाता है कि कुछ कॉन्स्पिरेसी हुई छत्रपति महाराज के डेथ के बाद। बहुत स्ट्रांगली ये जो अपने खिलाफ कॉन्स्पिरेसीज हैं इसको कंट्रोल नहीं कर पाए और हुआ ये कि एक युद्ध हुआ 1687 में, जब Mughals के साथ मराठास का डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन चलती रहती थी। तो 1687 में there was a battle called battle of Wai. इस बैटल ऑफ वाई में मराठास के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिलिट्री कमांडर थे जिनका देहांत हो जाता है, जिनकी डेथ हो जाती है। उस देहांत के बाद बहुत सारे मराठास के जो ट्रूप्स हैं वो इसको छोड़ना शुरू कर देते हैं। उनका विश्वास संभाजी के प्रति या डगमगाने लगता है संभाजी के प्रति, और संभाजी के ब्रदर इन लॉ होते हैं जिनका नाम होता है गनोजी शिकरे।
ठीक है? गनोजी शिकरे संभाजी के ब्रदर इन लॉ थे, ये इनको धोखा दे देते हैं और कॉन्सिक्वेंटली इनकी इंफॉर्मेशन बता देते हैं मुकर्रब खान को। मुकर्रब खान अपनी फोर्सेस को बेचकर संभाजी को कैप्चर कर लेते हैं और इनको बंदी बना लेते हैं बहादुरगढ़ के फोर्ट में, जो कि अहमदनगर में है, राइट। इसी के साथ इनके बेटे, बहुत ही छोटा बेटा होता है, अ, सात वर्ष का, हु इज शाहू जी, और उनकी माँ यशोबाई जो संभाजी की वाइफ हैं, उनको भी कैप्चर कर लिया जाता है। ये भी सिक्स सिक्सटीन एटी नाइन में हो रहा था। संभाजी का देहांत हो जाता है, उनको इतना टॉर्चर किया जाता है that he succumbs to the torture and Shahu ji one and Yashobai को बंदी बना लिया गया, राइट। इसके बाद संभाजी के देहांत के बाद अब देखिए बाय लॉ प्राइमोजेनिचर को अगर हम फॉलो करें तो बाय लॉ शाहू जी वन को मराठा तो फॉलो करते थे, उसके थ्रू संभाजी की ही लीनिएज को आगे बढ़ना चाहिए, उन्हीं का वंश आगे बढ़ना चाहिए। तो शाहू जी वन को बनना चाहिए था अगला छत्रपति, लेकिन क्योंकि उन्हें भी बंदी बना लिया गया है तो यहाँ पे, अ, जो मराठा सरदार हैं वो कौन बन रहे हैं? राजा राम वन। अब राजा राम वन का सन 1700 में देहांत हो जाता है, उस समय औरंगजेब का राज चल रहा होता है। 1700 में इनके देहांत के बाद पीछे कौन रह जाता है? इनका एक नवजात शिशु जिसका नाम है शिवाजी टू, और इनकी, अ, विधवा, इनकी जो वाइफ धर्मपत्नी ताराबाई। तो ताराबाई, अ, रीजेंट बन जाती हैं, यानी कि जो अगला उत्तराधिकारी है राजा राम वन, वन के बाद, राजा राम वन के बाद जो अगला उद-, उत्तराधिकारी है वो है शिवाजी टू। लेकिन क्योंकि वो बहुत छोटे हैं, वो शासन नहीं चला सकते, इसलिए उनके नाम पर, उनके बिहाफ पर रा-, शासन कौन चला रहा है? ताराबाई। तो यहाँ पर ताराबाई राज कर रही हैं। 1707 में जब औरंगजेब का देहांत होता है, बहादुर शाह वन, अ, मुगल शहंशाह बन जाता है, तो उसको दिखता है कि ताराबाई के खिलाफ हम बहुत ज़्यादा यत्न कर रहे हैं कि हम मराठास को ओवर पावर कर सकें, लेकिन महिला होने के बावजूद भी मुगल फोर्सेस ताराबाई को डिफीट नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे बहादुर शाह वन सोचता है कि क्यों ना मराठास को इंटरनली, अ, दीमक की तरह कुछ गड़बड़ करवाई जाए।
तो वहाँ पर ये करते हैं शरारत। ये इस समय का जो शाहू जी वन, शाहू जी वन को रिलीज कर देते हैं और इन्हें पता है कि जब शाहू जी वन रिलीज होंगे तो मराठास में भी आपस में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ताराबाई को शासन नहीं चलाने देता, देने चाहते हों। तो शाहू जी वन भी अपना अधिकार मान लिए, तो आपस में इनके एक लड़ाई हो जाती है, ठीक है। और इसी की वजह से जब इनको रिलीज किया जाता है तो मराठास के इंटरनल पावर स्ट्रगल की वजह से मराठा एम्पायर थोड़ा सा कमज़ोर होता है और इसी के साथ साथ बहादुर शाह वन की एक शरारत भी दिखती है। तो कॉन्सिक्वेंटली शाहू जी वन ये ताराबाई को हरा देते हैं इन बैटल ऑफ खेर। ये हम Medieval India में पढ़ते हैं। बैटल ऑफ खेर में शाहू जी और ताराबाई की आपस में लड़ाई होती है और यहाँ पे ताराबाई डिफीट हो जाती हैं और शाहू जी अगले छत्रपति बन जाते हैं। तो शिवाजी के इमीडिएट सक्सेसर हैं संभाजी। संभाजी के बाद राजा जी, राजा राम, सॉरी, राजा राम के बाद अ, इनके जो इन्फेंट सन थे शिवाजी टू वो थे, बट क्योंकि वो बहुत ही छोटे थे तो इनके बिहाफ में ताराबाई शासन चलाती हैं और शिवाजी टू के बाद शाहू जी वन अगले छत्रपति होते हैं। तो यहाँ पे पाँच छत्रपति के बारे में हमने देख लिया इन सक्सेशन। आई होप ये वैल्यू एडिशन हुई है अपनी नॉलेज में, ठीक है, क्योंकि ये समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था हमारे लिए।
Addition,
तो ये सारी डेवलपमेंट्स बहादुर शाह वन के समय पर होती हैं। तो यहाँ पे मराठास के साथ भी कहीं ना कहीं चालाकी करने की कोशिश की, लेकिन हाँ, जो बहुत ही इनटॉलरेंट पॉलिसी औरंगज़ेब की थी उससे थोड़ा सा कंसिलिएटरी मेजर दिखाने की कोशिश की गई कि सरदेशमुखी इनको अलाउ कर दिया कि आप वो कलेक्ट कर सकते हैं लेकिन आप चौथ नहीं कर सकते। अब जहाँ तक सिखों की बात है, सिखों के बाद सिखों का महा Mughals के साथ बहुत बड़ा घमासान हुआ था। Mughals के शासन में, आ, सिखों के शासन में गुरु तेग बहादुर सिंह की असासिनेशन की गई और गुरु गोबिंद सिंह ने अपने चारों शहजादों को जंग में गंवा दिया। इसके बाद बहादुर शाह वन ने शासन संभालने के बाद सिखों के साथ कंसिलिएशन करने की कोशिश की, राइट। सो इन्होंने गुरु गोबिंद सिंह जी के साथ समझौता किया। गुरु गोबिंद सिंह जी को एक हाई मनसब रैंक मिला, लेकिन हुआ ये कि जब गुरु साहब ज्योति जोत समा गए, यानी कि जब उन्होंने इस दुनिया को छोड़ दिया, तो उनके बाद उनके लॉयल बंदा बहादुर इन्होंने रिवोल्ट कर दिया, ठीक है? इन्होंने पंजाब में रिवोल्ट कर दिया कि लेकिन कि अभी मुगलों की जो पॉलिसीज़ थी वो पूरी तरीके से लोगों के हित में नहीं थी, नॉन मुस्लिम्स के हित में नहीं थी। तो इन्होंने रिवोल्ट कर दिया। तो Mughals और सिख्स का आपस में कन्फ्रंटेशन चलता रहता था। इसी बीच Mughals ने पंजाब में लोहगढ़ नाम की एक जगह को कैप्चर कर लिया। लोहगढ़ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस थी फॉर सिख्स। ये इनका एक गढ़ होता था जहाँ पर ये वेपन्स और आर्टलरी रखते थे। तो Mughals ने इसको कैप्चर कर लिया and it came out as a setback to Sikhs. लेकिन बहुत जल्द बंदा बहादुर की लीडरशिप के अंदर 1712 में इसको वापस जीत लिया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिख के साथ भी बहादुर शाह वन ने रिलेशंस थोड़े अच्छे करने की कोशिश की, लेकिन हर जगह हम देखेंगे, हम देख रहे हैं कि जो अटेम्प्ट है वो क्या है, वो हाफ हार्टेड है, इसलिए सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा है। इसलिए क्या होता है कि 1712 में बहादुर शाह वन का पेट खराब हो जाता है, यानी कि लिवर में मौजूद जो स्प्लीन होती है वो स्प्लीन फूल जाती है एक तरीके से, नॉट एग्जैक्टली अपेंडिक्स की प्रॉब्लम, बट हाँ स्टमक रिलेटेड एक बहुत बड़ा इशू इनको हो जाता है, जिसकी वजह से ये एक नेचुरल डेथ मर जाते हैं 1712 में। अब वही बात है कि प्राइमोजेनिचर है नहीं, तो एग्जैक्टली कौन उत्तराधिकारी बनेगा ये किसी को क्लियर नहीं है। और क्योंकि मुगल साम्राज्य की कंडीशन बहुत ज़्यादा वीक हो गई है, इसलिए बहादुर शाह वन की डेथ के बाद मुगल एम्पायर में एक नया ट्रेंड देखने को मिलता है। पहले शाही प्रिंस शहजादे आपस में लड़ते थे टू विन द थ्रोन, लेकिन इस बार लड़ाई नोबल्स के बीच भी हो रही है। तो जो नोबल्स हैं, जो दरबारी हैं, वो भी चाहते हैं कि अब वो भी लड़ें, अब वो भी पावर में आए, और ये पहली बार देखने को मिला। और यहाँ से एक इंडिकेशन मिलती है कि मुगल साम्राज्य की इंटरनल सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा डिटोरिएट हो जाती है। इसी बीच एक नोबल जुल्फ़िकार खान, एक इंपॉर्टेंट नोबल, एक इंपॉर्टेंट पोजीशन और पावरफुल नोबल की तरह इमर्ज होते हैं, और इनके सपोर्ट से जहंदर शाह, इनको लाल कुंवर भी कहा जाता था क्योंकि इनको लाल रंग बड़ा पसंद था। तो हमने समझा अभी तक कि किस तरीके से Later Mughals आ रहे हैं, उनका डिटोरिएशन हुआ और ग्रेजुअली एक इस तरह की सिचुएशन बनेगी कि जिसमें यूरोपियंस के लिए बड़ा आसान हो रहा है कि वो पॉलिटिकल पावर को ग्रैब करें। तो इसकी जो भूमिका है, आई आई एक्सपेक्ट कि ये क्लियरली समझ आ रही है। और क्योंकि ऐसा होता है कि Modern History को स्ट्रेट अवे भी हम 1857 से स्टार्ट कर सकते थे, बट वो कनेक्शन नहीं बन पाता। वो ट्रांजिशन अगर हम नहीं समझते तो Medieval से मॉडर्न में हम पहुँचे कैसे, या Modern India की जो शुरुआत है वो कैसे हो रही है, वो उसकी क्लैरिटी लाना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है। हैविंग सेड that, आगे बढ़ते हैं। देखिए, जहांदर शाह अब मुगल शासक बन गए हैं, जुल्फ़िकार खान ने उनकी मदद की, लेकिन जहांदर शाह कमज़ोर शासक हैं। लेसर Mughals में ये बहुत लेस हैं, लेट Mughals में ये काफ़ी इनका इन्फ्लुएंस जो है, रुतबा उनका इतना नहीं है। तो he is quite a weak emperor, quite a degenerate consequently क्या होता है कि जहांदर शाह जुल्फ़िकार खान को वज़ीर बना देते हैं और कहते हैं कि भाई मेरी एडमिनिस्ट्रेशन की ज़्यादातर काम आप संभालो।
prince जो
तो एडमिनिस्ट्रेशन का जो वर्चुअल कंट्रोल है वो जुल्फ़िकार खान के पास चला जाता है और जहांदर शाह अय्याशियों में बिजी रहते हैं। जुल्फ़िकार खान अब वर्चुअल एम्परर हैं, जबकि जहांदर शाह ये एक नॉमिनल एम्परर हैं मुगल डायनेस्टी के अंदर। तो यहाँ पर जुल्फ़िकार खान का दिमाग और उनकी पॉलिसीज डिसाइड करेगी कि मुगल एम्पायर किस डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जुल्फ़िकार खान को इस बात का पूरा एहसास था and he was basically quite, quite able, noble, efficiency थी इनमें। तो इनको ये समझ आ गया था कि अगर शांति से मुगल साम्राज्य को चलाना है तो हिंदू राजाओं के साथ, राजपूत राजाओं के साथ, रा-, मराठा रा-, सरदारों के साथ हमें कोऑर्डिनेशन बना के रखना पड़ेगा। ये अपनी भी पोजीशन सेव करके रखना चाहते थे और जो एम्पायर कॉन्स्टेंटली डिक्लाइन होता जा रहा था आफ्टर औरंगजेब्स डेथ, इसके बाद भी इनको समझ आ गई थी कि अगर हम, अ, यहाँ पर रहने वाले लोगों के साथ रिलेशंस अच्छे नहीं बनाएँगे तो हमारा भी कुछ बड़ा नहीं होने वाला। कॉन्सिक्वेंटली ये क्या करते हैं कि रैपिडली ये बहुत ऐसे मेजर्स लेते हैं जिससे कि ये अपने टॉलरेंट पॉलिसीज दिखाते हैं। जो जजिया औरंगज़ेब ने री इंट्रोड्यूस कर दिया था उसको ये अबॉलिश कर देते हैं। आम्बेर के राजा जय सिंह, जिन्होंने डिमांड की थी कि मलवा का सूबा उनके हवाले कर दिया जाए, उनको सूबेदार बना दिया जाए, तो आम्बेर के राजा को ये टाइटल दे देते हैं मिर्ज़ा का, और मालवा की गवर्नरशिप भी इनके पास हो जाती है। तो मालवा से आने वाला रेवेन्यू अब आम्बेर के राजा मिर्ज़ा राजा सवई इनको मिल जाती है, जय सिंह को।
तो मिर्ज़ा मिर्ज़ा राजा सवई इनको टाइटल मिला है और राजा कौन थे? जय सिंह थे। इसी के साथ साथ अजीत सिंह जो मारवाड़ के राजा हैं आ, इनको महाराजा का टाइटल दिया गया और इनको गुजरात का गवर्नर बना दिया गया। जो इन्होंने बहादुर शाह वन के टाइम पे पहले भी डिमांड की थी पाँच आठ साल के शासन में उनके में ये फुलफिल नहीं हो पाया तो जुल्फ़िकार खान ने इस इस आ, मांग को इस डिमांड को एक्सेप्ट कर लिया और अजीत सिंह जो मारवाड़ के राजा थे उनको महाराजा का टाइटल दे के इन्होंने गुजरात का गवर्नर बना दिया। इसी के साथ मराठा रूलर मराठा चाहते थे कि हमें चौथ इकट्ठे इकट्ठे करने दी जाए अपनी पेरिफेरल टेरिटरी से, वो भी उनको अलाउ कर दिया कि चौथ और सरदेशमुखी आप दोनों ही कलेक्ट कर सकते हो। तो ये बेसिकली आप क्लियरली देख सकते हैं कि जहांदर शाह वन के समय पर, क्योंकि वर्चुअल एडमिनिस्ट्रेशन जुल्फ़िकार खान के पास थी तो इन दोनों के समय पर क्या हुआ? हिंदू राजाओं, मराठास एंड राजपूत के साथ काफ़ी बढ़कर कंसिलिएशन मेजर्स लिए गए, जिससे कि कॉर्डियल रिलेशंस बनाने की पूरी कोशिश की गई। लेकिन सिखों के साथ कॉर्डियल रिलेशंस नहीं बन पाए। तो ये ओल्ड पॉलिसी ऑफ़ सप्रेशन जो सिखों के साथ ये पॉलिसी चलती गई, वो यही चलती गई। इसका इसका रीज़न दरअसल ये था कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया से जो भी इन्वेजन आती थी तो ये Mughals यहाँ पर चाहते थे कि उनका कंट्रोल रहे ताकि वो किसी भी आने वाली इन्वेजन को टैकल कर सकें। इसलिए वो अपना कंट्रोल बनाने के लिए बहुत फोर्सफुल पंजाब को ग्रैब करना चाहते थे, लेकिन वहाँ पर गुरु गोबिंद सिंह की जब बनाई गई खालसा फौज, वो बहुत सिवियरली रेजिस्ट करती थी और इस वजह से सप्रेशन की पॉलिसी जो है वो फॉलो करनी पड़ती थी जुल्फ़िकार खान को, जहाँ पर बहुत ही ब्रूटल मेजर्स यूज़ करते थे बियॉन्ड मतलब what humanity can bear right इसी के साथ साथ इन्होंने एम्पायर को इम्प्रूव करने की कोशिश की फाइनेंसेस को इम्प्रूव करने की कोशिश की। औरंगज़ेब के समय से काफ़ी ज़्यादा वॉर्स की वजह से राजकोष धीरे धीरे ख़त्म होने पर आ रहा था। तो इन्होंने कहा कि ये जो रेकलेस जागीर्स बनती जा रही हैं कि बस जागीर बनाते जा रहे हो, उनको देते जा रहे हो और जो सरकार को जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन को जो टैक्स आना चाहिए वो मिल नहीं रहा है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए इन्होंने एक अननेसेसरी जागीरदारों को बनाना बंद कर दिया। ठीक है? तो इसमें क्या होता था कि एक लैंड दिया जाता था हेरिडिटरी राइट होता था उस पर और अगर किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को सैलरी नहीं दे सकते या सैलरी के बदले जागीर देते थे कि उसमें से अपनी सैलरी निकाल लो और जो रिमेनिंग है वो एम्परर को दे दो।
तो ये जागीरदारी सिस्टम होता था। अब इसमें गड़बड़ ये करते थे कि अपनी सैलरी ज़्यादा निकाल लेते थे और बचा हुआ जो पोर्शन होता था वो बहुत कम होता था, तो मैनिपुलेशन होती थी। तो इस प्रैक्टिस को कंट्रोल किया गया बाय जुल्फ़िकार खान। इसी के साथ साथ इन्होंने सभी मनसबदारों को कहा कि आपको जितने ट्रूप्स मेंटेन करने को कहा गया है उतने मेंटेन कीजिए, अदरवाइज मुगल आर्मी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाएगी, जो कि हो भी रही थी। तो इनके इन मेजर्स की वजह से इनकी आर्मी भी थोड़ा सा रिवाइव करना स्टार्ट हो गई। तो हालाँकि जुल्फ़िकार खान काफ़ी एबल एडमिनिस्ट्रेटर साबित हो रहे थे, अच्छे काम कर रहे थे, लेकिन इनसे हो गया एक बहुत बड़ा ब्लंडर। इन्होंने रेवेन्यू के मामले में पेजेंट्स के साथ ले लिया पंगा। पंगा क्या, एक बड़ी ख़राब पॉलिसी कर दी। वो ब्लंडर इनका था इजरा का सिस्टम इंट्रोड्यूस करके। इजरा बेसिकली होता है revenue farming. Now let us understand what is Ijara farming. Ijara एक परमानेंट सेटलमेंट को जब हम पढ़ेंगे आगे एडवेंट ऑफ यूरोपियंस के अंदर में, जब लैंड सेटलमेंट एक्ट पढ़ेंगे ब्रिटिश का, या अगर आपने अगर एनसीईआरटीज पढ़ी है तो उसमें इजरा परमानेंट सेटलमेंट से काफ़ी मिलता जुलता एक सिस्टम है। इसमें क्या होता है कि जो एम्परर है वो एक फिक्स रेट चार्ज करता है एक पर्टिकुलर ज़मीन से, और इसको चार्ज करने के लिए, इसको कनेक्ट करने के लिए वो एक मिडिल मैन रखता है, यानी कि ज़मींदार रखता है। ठीक है, उस ज़मींदार का काम है कि वो फिक्स रेट शहंशाह को देता रहे और जो बचा हुआ है वो अपने पास अपना खर्चा रखे। तो यहाँ पर एक इंसेंटिव मिलता है कि अगर ये मिडिल मैन किसी लैंड की कल्टीवेशन को इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा तो उसमें क्या होगा कि उसका फ़ायदा ज़्यादा होगा, क्योंकि सरकार को तो फिक्स रेट जा रही है, सरकार की डिमांड एक फिक्स है। लेकिन होता क्या था कि यहाँ पर फिक्स रेट तो दे दिया जाता था, लेकिन पेजेंट्स को बहुत टॉर्चर करके एक्स्ट्रा रेवेन्यू खींचने की कोशिश करते थे ये मिडल मैन। ठीक है, तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि इस सिस्टम को जहांदर शाह ने बंगाल में इंट्रोड्यूस करवाया था सबसे पहले। So it was started in Bengal, right. तो जो भी ज़मींदार या मिडलमैन ये क्लेम करता था कि मैं सबसे ज़्यादा रेवेन्यू ला के दे सकता हूँ, उसको ये ज़मींदारी दे दी जाती थी। और अंग्रेज़ों के ज़मींदार या परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम से डिफरेंट ऐसे था कि वहाँ पर फिर थोड़ा कायदा कानून था कि पट्टा सिस्टम चलता था।
तो उस पट्टा सिस्टम के ऊपर जो आपकी टेरिटरी है, उस टेरिटरी से कितना परमानेंट सेटलमेंट बनता है और उसकी फर्दर ओनरशिप डिफाइंड होती थी। पेजेंट्स के ऊपर भी उनकी जो टेरिटरी वगैरह है, वो पता होती थी। लेकिन यहाँ पर वो पट्टा सिस्टम प्रॉपर फॉलो नहीं होता था। यहाँ पर अननेसेसरी इनसिस मतलब जितना एक्सप्लॉइटरी पेजेंट्स को किया जाता था, जितना एक्सप्लॉइट पेजेंट्स को किया जाता था, वो यहाँ देखने को आ, मिलेगा जो मिडलमैन और ज़मींदार पेजेंट्स को करते थे। तो इजरा सिस्टम रेवेन्यू फ़ार्मिंग का सिस्टम बहुत ब्रूटल सिस्टम बन गया ड्यूरिंग मुगल एम्पायर। तो एक सवाल आ सकता है आ, किसी भी पेपर में कि इजरा जो है वो एक इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस थी during later Mughals what is it? तो कुछ ऑप्शंस होंगे, उनमें एक ऑप्शन होगा कि रेवेन्यू फ़ार्मिंग सिस्टम है, उस पर हमें टिक करना होगा। आगे बढ़ते हैं, अब जहांदर शाह के बाद आएँगे फर्रुख सियार। दरअसल मुगल साम्राज्य की कंडीशन इतनी डिटोरिएट होनी स्टार्ट हो गई कि यहाँ पर अब दो कैरेक्टर्स इमर्ज होते हैं। आ, वो कैरेक्टर्स देख रहे हैं कि किस तरह से जुल्फ़िकार खान के पास वर्चुअल कंट्रोल है। नाम सिर्फ़ जहांदर शाह का चल रहा है, असली कंट्रोल जो है वो जुल्फ़िकार खान के पास है। अब इन दो भाइयों में, इन ये जो दो कैरेक्टर्स हैं ये आपस में भाई हैं और इन दो भाइयों ने एक एम्बिशन जागता है कि हम भी इसी तरह से किंग मेकर्स बनेंगे। तो कॉन्सिक्वेंटली ये लोग क्या करते हैं, देखिए जो किंग मेकर बनने के लिए ये क्या करते हैं, ये कॉन्स्पिरेसी करते हैं। सैयद ब्रदर्स करते हैं एक कॉन्स्पिरेसी। सैयद ब्रदर्स सपोर्ट करते हैं फर्रुख सियार को। फर्रुख सियार के से मिलकर ये एक प्लॉट रचते हैं, कॉन्स्पिरेसी रचते हैं, जिसमें कि जहांदर शाह को असासिनेट करवा दिया जाता है। ठीक है, तो 1712 में ये मुगल बना, मुगल एम्परर। 1713 में इनकी असैसिनेशन हो गई और असैसिनेशन के बाद जहांदर शाह जहांदर शाह जो हैं ये अगले मुगल एम्परर बन जाते हैं। तो ये जो सैयद ब्रदर्स हैं ये हैं कौन? ये दो भाई थे, एक एक का नाम था अब्दुल्ला खान था, दूसरा नाम था, दूसरे का नाम था हुसैन अली। अब Abdullah Khan was the elder one और हुसैन अली खान जो हैं वो छोटे भाई थे। इन्होंने जहांदर शाह को मरवा कर फर्रुख सियार को जब शहंशाह बनाया तो इन्होंने खुद के लिए एक इम्पॉर्टेंट पोस्ट भी संभाल ली, सिक्योर कर ली। तो हुसैन अली खान बन गए मीर बख्शी। हम Medieval India में भी पढ़ेंगे, पढ़ते हैं कि इम्पोर्टेंट ऑफिसेज जो हैं ड्यूरिंग मुगल सल्तनत, ड्यूरिंग दिल्ली सल्तनत, तो मीर बख्शी बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होते हैं इंटेलिजेंस और मिलिट्री प्रमोशंस के लिए, अपॉइंटमेंट्स के लिए। तो मीर बख्शी का रिस्पॉन्सिबिलिटी वो होती है intelligence related and military promotion related. उनके हेड बन जाते हैं हुसैन अली खान और अब्दुल्ला खान जो हैं वो रेवेन्यू और फाइनेंस का हेड बन जाता है, यानी कि वज़ीर बन जाता है। क्लियरली आप देख सकते हैं कि ये दोनों ही भाई कितने ही इम्पोर्टेंट पोस्ट पे हैं, ये कितनी इम्पोर्टेंट ऑफिसेस को कंट्रोल कर रहे हैं एंड कॉन्सिक्वेंटली मुगल डायनेस्टी में भी इनका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल बन गया है। दरबार में अब ये बहुत इम्पोर्टेंट नोबल बन चुके हैं और इम्पोर्टेंट ऑफिसर्स बन चुके हैं and virtually they are now working as the king makers और अब ये करेंगे मुगल शासन में तांडव। तो इनकी कुछ अजीब प्रैक्टिसेस की वजह से मुगल एम्पायर फर्दर डीजनरेट करेगा, डिक्लाइन करेगा। तो यहाँ पर सैयद ब्रदर्स स्टार्टिंग में इनको भी ये बात समझ आ गई थी कि अगर शासन ढंग से चलाना है तो रिलीजियस टॉलरेंस को फॉलो करो। बेसिकली औरंगज़ेब ने जिस तरीके से इनटॉलरेंस दिखाई और उसके बाद जो झेलना पड़ा मुगल शासन को, बहुत सारे विद्रोह, बहुत सारे बगावत, ड्रेन होती हुई जो राजकोष, जो रत्न कोष थी, इसको देख के इनको क्लियरली समझ में आ गया था कि यार रिलीजियस टॉलरेंस दिखानी पड़ेगी, तभी बड़ा पीसफुली हम शासन चला पाएंगे। इसी के साथ साथ हालांकि इन्होंने फर्रुख सियार को शहंशाह बनाने में सपोर्ट तो किया, बट इन्हें फर्रुख सियार पर पूरी तरीके से भरोसा नहीं था। सो कॉन्सिक्वेंटली ये लोग क्या कर रहे थे, इन्होंने राजपूत्स को और मराठास के साथ कॉर्डियल रिलेशंस बना के रखे, लेकिन उसके पीछे कारण था कि ये अपनी पोजीशन को सिक्योर कर रहे थे, अपनी फर-, फर्रुख सियार के खिलाफ अपनी पोजीशन को स्ट्रॉन्ग रखना चाहते थे, क्योंकि फर्रुख सियार के खिलाफ भी आ, इनका पावर स्ट्रगल था, तो उस पावर स्ट्रगल में ये राजपूत्स और मराठास को यूज़ कर रहे थे, मैनिपुलेट कर रहे थे सभी को। अब इसके साथ इन्हें समझ आ गई थी कि ये पावरफुल बन रहे हैं, और जब भी कोई पावरफुल बनता है तो उनके दुश्मन भी आ जाते हैं। तो अगर किसी को पावरफुल रहना है तो उनके एम्पायर को भी पावरफुल रहना ज़रूरी होता है। तो एडमिनिस्ट्रेशन को अगर प्रॉपरली कंडक्ट करना है तो it is very important कि असली, असली जो अथॉरिटी है वो हमारे पास रहे और फर्रुख सियार जो है, जो कि मुग़ल शहंशाह है, उनके पास सिर्फ नॉमिनल या बिल्कुल कॉमन सी अथॉरिटी हो, बिल्कुल रबर स्टैम्प की तरह वो काम करें।
इस वजह से वो अक्सर अंडरमाइन करने की कोशिश करते थे फ़र्रुख सियार को। अगर फ़र्रुख सियार कोई डिसीज़न लेता था तो उसको चैलेंज करने की कोशिश करते थे। तो इस वजह से फ़र्रुख सियार और सैयद ब्रदर्स के बीच में पावर स्ट्रगल भी होता था। और कई बार ऐसी नौबत आती थी कि राजपूत और मराठास के साथ कोलैबोरेट करके फ़र्रुख सियार को आ, उसकी पोजीशन को और वीक करने की कोशिश की गई, कमज़ोर करने की कोशिश की गई। फाइनली इन सैयद ब्रदर्स ने एक साज, साजिश रच के सेवनटीन नाइनटीन सत्रह सौ उन्नीस एडी में क्या किया, इन्होंने फ़र्रुख सियार को गद्दी से हटवा के मरवा दिया। पहली बार ऐसा हुआ। अभी से पहले तो गद्दी से हटाया जाता था, लेकिन यहाँ असैसिनेशन भी हो गया। ये बात सभी के सामने प्रत्यक्ष रूप से सामने आ रही है, ठीक है। इट इज़ नाउ जग ज़ाहिर कि सैयद ब्रदर्स किस हद तक जा सकते हैं। कॉन्सिक्वेंटली बहुत से नोबल्स को एक खतरा महसूस होना शुरू हो गया कि सैयद ब्रदर्स के हाथ में अगर पावर रहती है तो ये मुग़ल सल्तनत को या मुग़ल शासन के लिए सही नहीं होगा, और अगर शहंशाह ही सेफ नहीं है तो आम जनता का क्या होगा। तो यहाँ पर सैयद ब्रदर्स के खिलाफ अब कॉन्स्पिरेंसी होती है, लेकिन सैयद ब्रदर्स अपनी पावर को इंश्योर करने के लिए खुद शहंशाह नहीं बनेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर शहंशाह बने तो दुश्मन बहुत है। तो ये एक क्विक सक्सेशन में फटाफट फ़र्रुख सियार के तीन सक्सेसर्स को शहंशाह बनाते हैं। तो इमीडिएटली रफ़ीस उस दर्जात, जो रफ़ी उस दर्जात हैं उनको शहंशाह बनाया जाता है। आ, ये शहंशाह बन जाते हैं। तो एक्सेसिव कंजम्पशन की वजह से इनकी तबीयत बिगड़ती है और शहंशाह बनने के कुछ ही दिनों बाद इनकी डेथ हो जाती है, देहांत हो जाती है। इमीडिएटली ये एक और व्यक्ति ढूंढते हैं मुग़ल लीनिएज में ही, एक और व्यक्ति रफ़ीसुद्दौला, इनको शहंशाह बना देते हैं। और रफ़ीसुद्दौला का टाइटल बन जाता है Shahjahan two. He is known as Shahjahan two. तो शाहजहां वन कौन थे? ताजमहल वाले। और शाहजहां टू कौन है? रफ़ीसुद्दौला। तो इनको भी शहंशाह बना दिया जाता है, लेकिन इनका भी जो रूल था वो तीन महीने का ही था। सैयद ब्रदर्स का समय ही खराब होता है कि जिसको शहंशाह बनाते हैं या तो वो बीमार पड़ जाता है या वो उन्हीं के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करेगा। तो यहाँ पर भी रफ़ी उस दौला या शाहजहां टू को टीबी की बीमारी हो जाती है, ट्यूबरकुलोसिस की, जिसकी वजह से इनका देहांत हो जाता है। इसके बाद ये एक बड़े ही रंगीन मिजाज के आदमी को शहंशाह बनाते हैं, जिसका नाम होता है मोहम्मद शाह। और क्योंकि अब ये रंगीन मिजाज के आदमी हैं। पर्सनालिटी थी, ये बड़ी ही लाइवली पर्सनालिटी थी। He was fond of different colours, clothes, fashion, और इसी वजह से इनको रंगीला कहा जाता था क्योंकि ये अपनी ही दुनिया में मदहोश हैं। तो अब मोहम्मद शाह रंगीला इनको बना दिया गया है मुगल एम्पायर का अगला शहंशाह। ठीक है, तो now he is the Shahenshah of Mughal empire. एक इनकेपेबल रूलर, क्योंकि ये बहुत ही रंगीन मिजाज के आदमी हैं और ये इतना एफिशिएंटली, अ, शासन जो है वो चला नहीं पा रहे थे। इनका, अ, खुद डिसीजन लेने में ये बहुत जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते थे दूसरे लोगों से, कुछ ज़्यादा ही लग्जूरियस लाइफ के पीछे भागते हैं और इनके शासन में कई बड़े ही एबल एडमिनिस्ट्रेटर या वज़ीर हुआ करते थे, जैसे Nizamul Mulk. Nizamul Mulk was a very able administrator under Muhammad Shah Rangila, लेकिन इनको भी इन्होंने सपोर्ट नहीं किया और बहुत ही करप्ट और किस्म के और वर्थलेस किस्म के ये व्यक्ति थे। बड़ी आसानी से जो भी इनकी, अ, चापलूसी करता था ये उसके इन्फ्लुएंस में आते थे। यहाँ तक कि कई कोर्टियर जो रिश्वत लेते थे उनके साथ, अ, शहंशाह होने के बाद वो बावजूद भी ये, अ, रिश्वत शेयर करते थे। जबकि आपको याद हो जोधा अकबर जो एक मूवी आई थी उसमें हमने एक सीन देखा है कि बीरबल का एडिटेड सीन आता है। बीरबल, अ, दरबार में अपॉइंटमेंट लेने के लिए गेट कीपर से बात करता है तो वो कहते हैं कि जो भी मिलेगा, अ, राजा से वो मेरे साथ आधा आधा बांटना होगा। तो यहाँ पर जब वो अकबर को बताते हैं तो अकबर कड़ा दंड देते हैं गेट कीपर को, लेकिन वो यहाँ पर ब्राइब ली जा रही है, वो करप्शन जो है काफ़ी नटोरियस तरीके से फैली हुई है मुगल एम्पायर के अंदर। तो कॉन्सिक्वेंटली इस इनएफिशिएंसी, अ, और इतने डीजनरेशन, मॉरल डीजनरेशन की वजह से जो मुगल एम्पायर टूटता जा रहा है, बिखरता जा रहा है, मोहम्मद शाह रंगीला भी इसको रीइस्टैब्लिश नहीं कर पा रहे हैं। अब इतनी ख़राब सिचुएशन के बाद भी आप लोग के मन में ये आ सकता है कि बहादुर शाह वन तक हम पहुँचे कैसे, बहादुर शाह टू तक, बहादुर शाह ज़फ़र, ये तो हाल ऐसा चल रहा है कि मुगल एम्पायर यहीं पे ख़त्म हो जाना चाहिए, इतना बुरा हाल है। लेकिन ऐसा इसलिए नहीं हुआ क्योंकि दो मेन फैक्टर्स अभी भी, अ, बड़ा ही crucial important role play, play कर रहे थे। ये दो फैक्टर्स हैं। मुगल एम्पायर का जो पब्लिक परसेप्शन बना हुआ था, that is the ultimate sovereign authority of India.
तो ये एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग फैक्टर जो है वो था। बेसिकली Later Mughals या लेसर Mughals के बाप दादाओं ने जो मेहनत कर रखी थी टिल औरंगज़ेब, उन्हीं का ये खा रहे थे। उस वजह से पब्लिक में एक परसेप्शन बनी हुई थी कि जो सेंट्रल अथॉरिटी है वो अभी भी Mughals हैं। यही कारण है कि इवन 1857 के रिवोल्ट के टाइम पे भी हम देखेंगे कि बहादुर शाह टू या बहादुर शाह ज़फ़र को नॉमिनल हेड बनाया जाता है उस रिवोल्ट का, राइट? तो ये हम क्लियरली उस चीज़ को समझ सकते हैं कि पब्लिक परसेप्शन की वजह से अभी भी मुगल शासन जो है पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय नहीं होगा। दूसरा जो फैक्टर है वो था इनका, इनकी जो आर्मी थी उसकी भी कुछ स्ट्रेंथ थी। आर्टिलरी जो है, जो होती है, जो कैनन्स होती हैं, तो there is infantry and there is artillery and along with this there is also cavalry. तो ये तीन टर्म्स हैं। तो इन्फेंट्री का मतलब होता है कि फुट सोल्जर्स, ठीक है, जैसे मंगल पांडे थे वो इन्फेंट थे, वो पैदल चलते थे, फुट सोल्जर थे। आर्टिलरी ये तोपों से डील करते हैं और कैवलरी जो है वो घुड़सवार, ये हॉर्स पावर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, तो ये हॉर्स पावर का प्रयोग करते हैं। तो इसमें Mughals की आर्टिलरी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, जिसकी वजह से वो अभी तक सस्टेन कर रहे थे, फॉर्मिडेबल पावर थे। इवन यूरोपियंस भी इनसे पंगा अभी नहीं ले सकते थे। अगर हम अभी आगे देखेंगे एडवेंट ऑफ यूरोपियंस को जब डिटेल में जाएंगे तो करेंगे कि एक पॉइंट पर यूरोपियंस ने कोशिश की, लेकिन उनको ब्रूटली दबा दिया गया था। British ही थे जिन्होंने कोशिश की थी और उनको ब्रूटली जो है सप्रेस कर दिया गया था। तो यहाँ पर एक समझने की बात है कि जब इतनी ज़्यादा बुरी हालत हो गई एम्पायर की और यहाँ पे सबको दिख रहा है कि एम्पायर में एक बड़ा ही वर्थलेस किस्म का व्यक्ति इस समय राजा है और राजा बनाने वाले जो हैं वो कर रहे हैं सब कुछ कंट्रोल, और शासन एम्पायर सल्तनत पूरी तरीके से बिगड़ती जा रही है। तो कॉन्सिक्वेंटली हुआ ये कि सैयद ब्रदर्स के खिलाफ एक प्लॉट होगा इनको एलिमिनेट करने का, और इस एलिमिनेशन में ये आपकी इंफॉर्मेशन के बता के लिए बता दूं, मोहम्मद शाह रंगीला भी पार्टिसिपेट करेंगे, वो भी इस प्लॉट में शामिल होते हैं, क्योंकि सैयद ब्रदर्स काफ़ी हद तक मोहम्मद शाह रंगीला को कंट्रोल करने की कोशिश करते थे। इसी से इरिटेट होकर रंगीला चाहता था कि इनको एलिमिनेट करो, मुझे अपनी लाइफ जीनी है। तो यहाँ पर हुआ क्या, इधर इनके बहुत सारे राइवल्स बन गए, दुश्मन बन गए।
बहुत सारे दुश्मन बन गए और कई ज़मींदार और कई सूबेदार जिनको ये दिख रहा था कि शासन, वो शासन रहा ही नहीं, तो इनको ये रियलाइज़ हुआ कि यार हम जो टैक्स या रेवेन्यू कलेक्ट करने हैं इनको देने का फ़ायदा क्या, शहंशाह ने तो वैसे ही अपनी अयाशी में लुटा देना है, एम्पायर वैसे ही डीजनरेट हो रहा है, तो क्यों ना हम खुद के लिए, खुद की जागीर, अपनी टेरिटरी का ध्यान रखें, अ, इन इस रेवेन्यू से। तो इन्होंने ये रेवेन्यू देना या टैक्स देना बंद कर दिया। तो जब टैक्स देना बंद कर दिया तो जो शहंशाह का शाही कोष था, जो सेंट्रल इनकम थी, वो गिरनी शुरू हो गई। जब वो डिटोरिएट होनी स्टार्ट हुई तो कई सोल्जर्स और ऑफिसर्स को, अ, सैलरी देने के पैसे नहीं बचे Mughals के पास, एंड कॉन्सिक्वेंटली बहुत से सोल्जर्स भी रिवोल्ट करने लगे और इसकी वजह से एक इनडिसिप्लिन आर्मी के अंदर में दिखी। इस इनडिसिप्लिन के चलते जब ये बाकी नोबल्स को पूरी पिक्चर नज़र आती है तो बाकी नोबल्स भी ये डिसाइड करते हैं कि सैयद ब्रदर्स को हमें एलिमिनेट और एग्जीक्यूट करवाना ही पड़ेगा। अब इस प्लॉट के अंदर दो मेन नोबल्स अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। वो दो नोबल्स हैं निज़ाम उल मुल्क और मोहम्मद आमीन खान। ये दो, अ, जो नोबल्स हैं ये अपना इंपॉर्टेंट रोल इस प्लॉट के अंदर में अपना रोल अदा करेंगे। तो निज़ाम उल मुल्क अग्रेसिव थे और आगे जाके इन्होंने हैदराबाद की सल्तनत को इस्टेब्लिश, अ, करनी है। तो इनको आप ऐसे इमेजिन करो कि निज़ाम उल मुल्क जो है वो काफ़ी अग्रेसिव नोबल थे, अ, ये थोड़े से सीरियस थे, अग्रेसिव थे। तो इन्होंने ये देखा कि ये सैयद ब्रदर्स क्या कर रहे हैं, तो इन्होंने फैसला किया कि इनको हटाना ही पड़ेगा। तो इन्होंने, अ, अ, निज़ामुल मुल्क के साथ साथ एक और नोबल थे जो कि थे मोहम्मद अमीन खान। इन्होंने एक प्लॉट किया इन दोनों ने मिलकर कि जहाँ पर सैयद ब्रदर्स को मिलकर असासिनेट करवाया जाएगा। अब इसमें हुआ ये कि सैयद ब्रदर्स, अ, के खिलाफ एक कुछ फैक्टर्स काम किए। इन्होंने सबसे पहले इस बात को बहुत ही ज़्यादा उछाला कि देखो उन लोगों ने फ़र्रुख सियार का मर्डर करवा दिया, अगर शहंशाह ही सेफ नहीं है तो हमारी क्या हैसियत। तो पूरा एक ओपिनियन, एक पब्लिक ओपिनियन सैयद ब्रदर्स के अगेंस्ट बनना स्टार्ट हो गया। इसी के साथ इन्होंने इस बात को दिखाया कि फ़र्रुख सियार के साथ जब पावर स्ट्रगल चल रहा था तो इन्होंने मुग़ल एम्पायर के जो राइवल्स जो हैं, अ, उनके साथ हाथ मिलाने की कोशिश की, यानी कि मराठास और राजपूत्स को अपने इंटरेस्ट सेफगार्ड करने के लिए यूज़ किया जाता था।
और दूसरा इन्होंने कहा कि हिंदूज के खिलाफ इनकी लिबरल पॉलिसीज़ थी, हिंदू के साथ इनकी खिलाफ तो नहीं, हिंदूज के साथ ये काफ़ी लिबरल पॉलिसीज़ अडॉप्ट करते हैं, जजिया हटा दिया इन्होंने। तो कई नोबल्स जो औरंगज़ेब के समय के थे उनको तो आदत पड़ी हुई है कि आ, मंदिर तोड़वाओ, एंटी हिंदू पॉलिसीज़ को फॉलो करो। औरंगज़ेब का क्या था, हमने Medieval हिस्ट्री में पढ़ा होगा I am sure कि non construction of temples temples को देखेंगे और फिर पॉलिसी फॉलो की डिस्ट्रक्शन ऑफ टेम्पल्स की। तो यहाँ पर इनको लगा कि हिंदूज के साथ इतनी दरिया दिली क्यों? इस चीज़ की वजह से, इन तीन फैक्टर्स की वजह से सैयद ब्रदर्स को टैग लग गया इनके ऊपर। तो इन प्रैक्टिसेस की वजह से एंटी इस्लामिक हैं, एंटी मुगल हैं और इनका हटना ज़रूरी है। तो ये प्लॉट किया गया एंड कॉन्सिक्वेंटली क्या हुआ, इस पूरे प्लॉट में मोहम्मद शाह ने भी इस इस बात को मान लिया कि निज़ामुल मुल्क अमीन खान मैं आपका साथ दूंगा, करो जो करना है। तो 1720 में इन्होंने हुसैन अली खान का धोखे से मर्डर करवा दिया। हुसैन अली खान जो मीर बख्शी थे, जो छोटे भाई थे सैयद ब्रदर्स में, वो पहले मरे। इसके बाद अब्दुल्ला खान ने फाइट बैक करने की कोशिश की, but he was defeated near Agra. तो एक बैटल हुई 1720 में ही, एक बैटल हुई आगरा में, वहाँ पे इनको भी मरवा दिया गया। तो यहाँ पर आ, मुग़ल शासन में लेसर Mughals में जो किंग मेकर्स इतना बन रहे थे, इन्होंने बेसिकली चार शासकों को बनवाने में हेल्प की। फर्रुख सियार, दर्जात और उसके बाद जो उनके सक्सेसर्स आए थे वो दर्जात एंड दौला। तो रफ़ीसुद्दरजात एंड रफ़ीसुद्दौला, तो इन्होंने, ये नाम थोड़े से मुश्किल है, ये याद रखना ज़रूरी है हमें, आगे की चीज़ें भी, आगे की स्टोरी भी हमें समझ आएगी। तो फर्रुख सियार, दर्जात और दौला और रंगीला को राजा बनाया सैयद ब्रदर्स ने। इनका बड़ा ही एक इम्पॉर्टेंट रोल जो है इनको राजा बनाने में था। अब इसके बाद जब इनका देहांत हो जाता है तो निज़ामुल मुल्क बन जाते हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑफिसर, वज़ीर 1722 में। तो यानी कि रेवेन्यू और फाइनेंस वो अब इनके हाथ में, ये इंचार्ज हो जाते हैं निज़ामुल मुल्क। लेकिन मोहम्मद शाह रंगीला के साथ इनकी बनती नहीं है। मोहम्मद शाह रंगीला को चापलूस लोग पसंद हैं, जबकि निज़ामुल मुल्क उनको सलाह देते थे कि किस तरीके से मुग़ल शासन को वापस उसके उस चरम तक पहुंचाया जा सकता है जो किसी समय पर था।
अकबर के ज़माने में एग्जिस्ट करता था। लेकिन रंगीला ने इसकी तरफ कुछ ध्यान नहीं दिया, तो कॉन्सिक्वेंटली इन्होंने अपने ऑफिस को यानी कि वज़ीर की पोजीशन को खुद ही छोड़ दिया। 1724 में खुद ही इन्होंने नाराज़ होकर अपनी पोजीशन को छोड़ दिया एंड ये दक-, दक्षिण में गए, दक्षिण में गए और वहाँ पे ये हैदराबाद की सल्तनत का इन्होंने स्थापना की। और यही हैदराबाद की सल्तनत को हम देखेंगे कि अंग्रेज़ों के साथ, अ, एंग्लो कर्नाटिक वॉर्स में लड़ाई करेंगे। ठीक है, सो ये थी कहानी किस तरीके से Later Mughals के समय पर सिचुएशन बनती है। और अब आगे की जो कहानी है उसमें हम देखेंगे कि अहमद शाह से लेके बहादुर शाह ज़फ़र टू तक, अ, या बहादुर शाह ज़फ़र तक, अ, एक पूरा एक, अ, रोड मैप देखेंगे और कुछ इंडिपेंडेंट किंगडम्स कैसे इमर्ज होते हैं वो हमें देखना है थोड़ा डिटेल में। और बेसिकली उसमें, अ, प्रॉपरली डिक्लाइन कैसे हो रहा है Mughals का, प्रॉपर डिक्लाइन कैसे हो रहा है Mughals का, और फिर कैसे यूरोपियंस, अ, की एंट्री होती है, ये पावर में कैसे आते हैं India में, हम वो देखेंगे। So and that brings us to the end of this episode. Thanks for joining during the series, and I hope that this series is beneficial for you. As always, thank you for listening to Prepcast. If you enjoy this show, please rate and review on Apple Podcasts and also like, share and subscribe onto the GS League YouTube channel. Thank you.